उत्तपिदेश के मुरदबाद जिले में सॉलवर गेंग पर अब तक की सबसे बड़ी कारेवाही की गई यूपी बोर्ड परिक्षा में नकल को लेकर मुरदबाद में सॉलवर गेंग को पकड़ा गया है इसमें 26 लोगों को गिरफ्तार करके पुलिस आरोपियों से पूस्ताच की जा रही है जानकारी के मुताविक मुरदबाद जनपत के ठाकुर द्वारा थाना इलाके में हाई स्कूल की परिक्षा के दुरान पुलिस ने चार महीला समित 26 लोगों को गिरफ्तार किया है इसमें तीन चिफशक हैं, पुलिस आरोपियों को थाने में ले जाकर पूस्ताच कर रही है, पूस्ताच में इस गेंग से बड़े खुलासे की उम्मीद जताई जा रही है, बल्या पेपर लीग के बाद उत्तर पेदेश बोर्ट परिक्षा में नकल के खिलाफ बड़ी कारव लिखे जा रहे हैं, इस सुचना पर D.I.O.S. और उनके साथ जो फ्लाइंग स्कुएड टीम थी ओ माउके पर तत्काल पोँची और वहां पर जाने पर पाया गया कि वहां पर एक कमरे में 15 बच्चों की 15 कापियां लिखी जा रही थी और वह लोग थे जो परिशार्थी न कराई जा रही और जो इसमें दोसी होंगे जो गयंग बना कर इस तरह का काम कर रहे हैं उनके खिलाफ निश्य तरूप से हम इस बात को भी प्रासेस करेंगे कि क्या एनेसे की कारवाई के लिए इनके लिए उप्यूप तो नहीं है अगर ऐसा उप्यूप पाया जाता है तो जो स्कूल के मालिक है या चैर्मेन जो गई हैं कि अगर चैर्मेन देखें चाहे कोई मालिक हो चाहे चैर्मेन हो जिन लोगों की भी सनलिप्ता इसमें है प्रफम देश्टिया जो वहां के पदाना चाह रहे हैं उनकी जो टीम है और जो लोग कमरे से अरेस्ट किये गए और अभी हमारी विवेश्टा चल रही है विवेश्टा में कुछ नाम अगर और आते हैं तो उनकी दाब को ब्लोग एड करेंगे जो पत्र पंद्र प्रस्पत थे वो फोटो कापी थी और कापियां थी जिस पर कि नंबर इरेज नंबर नहीं लिखे हुए थे इरेज कर दि पुला केंदर पर वहां से फिर किसी तरह से उसकी फोटो कापी प्रात्त कि गई कांपियां किसी तरह से वहां पहूंश आई गए और वहां लिखा है पेपर लिग का मामला नहीं है यह पर लिक्ता तो प्रस नहीं नहीं उठता है क्योंकि साड़े नव बजे के आस-पास की देखे, जो 26 लोग उस कमरे में पाये गए हैं, उसमें सालबर हैं, प्लस जो केंडर के वहां के प्रिंस्पल हैं, उनका नाम इसमें आ रहा है, बाकि कुछ हो लोगों के नाम आ रहा है, वो विस्तित विष्णा के उपराण जो कांपिया लिख रहे हैं ते उभी उसमें सामिल के लिएम workers कुछ हैं आ रहा है, बाकि में रहा हैं, और सीत का हैं में आँ़ युदू हैं?